So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसे आप सब? तो फ्रेंड आज का जो वीडियो है उसमें मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप एक फोर व्हीलर ड्राइव करते हो तो आपको आपकी कार की टायर की केयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज के वीडियो में मैं आप सभी को टायर से रिलेटेड कुछ टिप्स देने वाला हूँ, tyre care tips आपको बताने वाला हूँ कि आपको किस तरह से आपके टायर को अच्छी लॉन्ग टर्म के लिए अगर आपको यूज़ करना है, चलाना है, पूरा पैसा वसूल करना है तो किस तरह से उसकी केयर किया जाए। कुछ टिप्स बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप जो कि आपको फॉलो करना है और डेफिनेटली 101% गारंटी अगर आप ये चीज़ें फॉलो करते हो जो मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा तो आपका जो टायर है वो काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चलेगा और अच्छा रहेगा। तो फ्रेंड काफ़ी बार मैंने ये भी देखा हो कि जो टायर की लाइफ होती है वो काफ़ी जल्दी ख़त्म हो जाती है। किस किस ये कुछ कुछ लिमिटेड केसेस की मैं यहाँ बात कर रहा हूँ। जो टायर की लिमिट दी जाती है उससे पहले ही टायर ख़राब हो जाता है, वियर एंड टीयर उसके टायर के अंदर हो जाता है। ऐसा क्यों? तो इसके काफ़ी ज़्यादा रीजंस होते हैं जो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, कुछ टिप्स आपको बताऊंगा जो कि आपको फॉलो अगर आप करते हो तो आपका टायर बहुत लॉन्ग टर्म तक चलेगा, इसकी गारंटी मैं देता हूँ। तो अगर आप भी ये टिप्स फॉलो करना चाहते हैं तो ये वीडियो को एंड तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ जाए। अगर आप स्किप करते हो तो कुछ चीज़ें मिस हो जाएंगी आपकी और अच्छे से आपको समझेगा नहीं। तो रिक्वेस्ट है, अगर आप इस वीडियो पे आए हो, इस वीडियो के ऊपर आपने क्लिक करे हो तो पूरा एंड तक देखना ताकि अच्छे से आपको नॉलेज मिल जाए और ये चीज़ आप फॉलो कर सके। तो मैं यहाँ आपसे ज़्यादा टाइम वेस्ट यहाँ आपका नहीं करूँगा। मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट टिप से यहाँ मैं बात कर दूँ, फर्स्ट टिप जो है वो ये है फ्रेंड्स, आपने कई बार देखे होंगे आपकी जो रोड है कई बार अनइवन सरफेसेस होती है रोडों पे, बहुत बड़े-बड़े गड्ढे भी होते हैं रोड पे, पोर्ट होल्स होते हैं। तो ऐसे में आपको क्या करना है, आपकी जो कार है, कई बार मैंने ये भी देखा हो जो आपकी कार है आप बहुत स्पीड से लेके जाते हो, कहीं अगर गड्ढे भी है तो काफ़ी ज़्यादा आप स्पीड से वहाँ अपनी कार को लेके जाते हो। ये फर्स्ट टिप है कि आपको ऐसा नहीं करना है। कहीं आपको दिखता है कि बहुत बड़ा गड्ढा है तो वहाँ से आपको स्पीड से नहीं लेना है, बल्कि आपकी जो व्हीकल है उससे स्लो कर लेना है और वहाँ से आपको आराम से आपकी व्हीकल को निकालना है। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अगर आप बहुत फास्टली लेते हो तो व्हीकल का जो टायर होता है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है। ऐसे में होता क्या है, आपका जो टायर है हो सकता है कहीं से कट जाए। एक बार मैंने ये भी देखा हो कि जो होल्स होते हैं उससे अगर टायर पास हो तो साइड से जो है आपकी जो साइड वॉल होती है वो कई बार कट भी जाती है। तो ऐसे में ये चीज़ को अवॉइड करने के लिए, टायर की लाइफ को बढ़ाने के लिए, अगर आप कहीं आपको दिखता है कि गड्ढा है तो वहाँ से आप आपकी व्हीकल स्लो कर लो, ज़्यादा फास्टली वहाँ से ट्रैवल मत करो। ये फर्स्ट टिप है, ये मैक्सिमम केसेस में देखा गया। अगर हम इंडिया में हैं तो यहाँ गड्ढे काफ़ी ज़्यादा हैं और आपको हर जगह दिखते ही होंगे। ऐसी जगह आप जाते हो जहाँ काफ़ी ज़्यादा गड्ढे हैं तो वहाँ से आप आपकी जो व्हीकल है उसे स्लो पास करें। फर्स्ट टिप ये है। अब मैं आपसे सेकंड टिप की बात करता हूँ। सेकंड टिप जो है वो है सही अमाउंट का टायर प्रेशर।
यस, कई बार आप ये भी करते हो कि आपका जो टायर प्रेशर है जितना आपको बताया जाता है उससे ज़्यादा ही डला लेते हो या उससे कम ही करा लेते हो। ये चीज़ आपको नहीं करना है। आपके व्हीकल के अंदर आपको पता है आपको कितना टायर प्रेशर लगता है। आपके व्हीकल में अगर ड्राइवर साइड में भी होता है, कई बार लिखा होता है कि कितना प्रेशर आपके फ्रंट में और आपके रेयर टायर में होना चाहिए, तो उसी हिसाब से आपको आपके टायर की जो प्रेशर है वो कराना है। कई बार ये होता है काफ़ी कम डला लेते हैं और वैसे में ही आपके अपनी व्हीकल को रन करा देते हो, तो ऐसे में होता क्या है, जो ट्रैक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा रोड के साथ हो जाता है और ऐसे में आपका जो टायर है वो वियर एंड टीयर के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगर आप ज़्यादा अमाउंट रख देते हो टायर के अंदर, ज़्यादा प्रेशर रख देते हो, तो उससे होता क्या है, जो एयर है वो एक्सपांड भी होती है कभी कभार, अगर गर्मियों का सीज़न है तो उसमें एक्सपांड भी होती है और ऐसे में आपका जो टायर है वियर एंड टीयर हो सकता है और टायर जो है आपका वो फट भी सकता है। ये केसेस होते हैं। तो आपको परफेक्ट टायर प्रेशर रखाना ज़रूरी है जितना आपको मेंशन और आपके यूज़र मैनुअल के अंदर दिया है। अगर आपको नहीं पता है तो आप इसे गूगल पे भी सर्च कर सकते हो, आपके व्हीकल का नाम डाल के आखिर उसमें कितना टायर प्रेशर होना चाहिए। तो सेकंड टिप भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको टायर प्रेशर मेंटेन करके रखना है, नहीं तो ऐसा है वियर एंड टीयर आपके टायर के अंदर हो सकता है। ऐसे से आपकी जो टायर की लाइफ है वो भी काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है, जल्दी ही टायर खराब हो जाते हैं। तीसरी टिप के बारे में मैं बात कर दूं। तीसरी जो टिप है फ्रेंड्स, आपने कई बार देखे होंगे जो आपका टायर होता है उसमें काफ़ी सारे स्टोन्स जो होते हैं वो अटके हुए होते हैं, फंस जाते हैं। जो उसकी ग्रिप्स होती है उसके बीच में जो स्टोन है, पत्थर जो है, वो छोटे-छोटे बारीक-बारीक कंकर जैसे अटक जाते हैं। तो उससे होता क्या है फ्रेंड्स, अगर कुछ टाइम के लिए तो ठीक है, बट वो जब लॉन्ग टर्म तक अगर वो वहीं रहे और काफ़ी उसकी शार्प पॉइंट हो तो वो आपके टायर के अंदर तक चले जाते हैं और वहाँ पे होल कर देते हैं और ऐसे में आपका टायर जो है वो पंचर हो जाता है। इसके लिए आपको करना क्या है, ऐसा नहीं कहूँगा मैं आप डेली के डेली चेक करो और पत्थरों को निकालते बैठो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। जब भी आपको टाइम मिलता है, जब भी आप कार अपनी वॉश करते हो जिस भी टाइम, तो उस टाइम आप अपने चारों टायर को देख सकते हो, कहीं बहुत ज़्यादा स्टोन तो नहीं है, कहीं आपको लग रहा है कि अच्छा खासा बड़ा स्टोन वहाँ लगा हुआ है तो उसे आप निकाल सकते हो। निकालने से फ़ायदा आपका ये होगा कि अगर जब गाड़ी चलती है, अगर प्रेशर उसका कम ज़्यादा हो तो कम प्रेशर में क्या होता है, टायर ज़्यादा दब जाता है, उसका जो कॉन्टैक्ट होता है वो रोड से बहुत ज़्यादा हो जाता है। अगर ऐसे में आपके स्टोन कहीं रहे आपके टायर के बीच तो वो और ज़्यादा अंदर डीपली गड़ जाते हैं और अंदर तक आपके व्हीकल का जो टायर है उसे पंचर भी कई बार कर देते हैं। तो आपको ज़रूरी है कि आपकी जो व्हीकल है उसे जब भी आप वॉश करते हो, हफ्ते में करते हो तो एक बार आप चेक कर लो, अगर आप पंद्रह दिन में एक बार करते हो तो आप चेक कर लो और जो भी स्टोन है चारों टायर में से आप निकाल लो जहाँ भी आपको दिख रहा है। छोटे मोटे चल जाएंगे, बट आपको ऐसा लग रहा है कि इसके वजह से काफ़ी ये पॉइंटेड इसकी टिप है और उससे अंदर मतलब ये जा सकता है, तो उसे आप निकाल सकते हो। इससे क्या होता है, आपकी जो टायर की लाइफ है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। उससे होता क्या है, कई बार ग्रिप जो है आपकी वियर एंड टीयर हो जाती है, कट जाती है, ग्रिप भी कहीं से फैल जाता है टायर, उस वजह से। तो ये आप फॉलो करो और ये चीज़ आप ज़रूर अपने व्हीकल के साथ करना। सो फ्रेंड यही कुछ ऐसी टिप्स है जो कि मैंने आप सभी को बताया और ये फॉलो करना आपको ज़रूरी है। अगर आप ये सब चीज़ें फॉलो करते हो तो आपकी जो व्हीकल के टायर की लाइफ है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगी और अच्छे से आप अपने टायर को भी मेंटेन करते रहोगे। सो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।